जनता के बीच में जब हम जाते हैं और बात करते हैं तो वो ये कहते हैं कि शीला दीक्षित जी ने ये बनवाया था, ये स्कूल शीला दीक्षित जी ने बनवाया था, ये इन्होंने बनवाया था। लेकिन वो ये भी कहते हैं कि अब मौजूदा दौर में कांग्रेस में ना नेता बचे हैं, ना नीति बची है और ना चुनाव को लड़ने की ईमानदारी से नीयत है। और यही वजह है कि कांग्रेस दिल्ली के जो नेता अजय माकन जी, लवली जी, वो नजर भी नहीं आ रहे हैं। इनके यहाँ तो देखिए आप उपराष्ट्रपति जितने बड़े नेता हैं, चाहे वो उपाध्यक्ष हो या बाकी जितने बड़े नेता हो, गृह मंत्री से रक्षा मंत्री तक उतार दिए, आपके तो दिल्ली के नेता नहीं आ रहे।
देखिए, जिस तरीके से नई राजनीति की शुरुआत दिल्ली में अरविंद केजरीवाल और भारतीय जनता पार्टी ने मिलकर की है, क्योंकि ये भी उसी लाइन पे चले गए हैं। काम कुछ मत करो, लोगों को भ्रमित करो, बड़े-बड़े इश्तेहार लगाओ और होर्डिंग लगाओ। अभी जो अभी हमारे दोस्त रमेश बिधूड़ी जी कह रहे थे कि ये, ये दिल्ली के अंदर हमने ये सफाई कर दी, वो सफाई कर दी, वो तो पहाड़ आपको गाजीपुर में दिख रहा है, जो गलियों के अंदर पहाड़ बने हुए हैं कूड़े के, कोई सफाई नहीं कर रहा। दिल्ली की गलियां सड़ी पड़ी हैं बुरी तरीके से, कोई वहां जाने को तैयार नहीं है, मच्छरों की भरमार है। ये हिंदुस्तान की राजधानी है। और मुझे तो, मैं सोच के आया था कि आज आम आदमी पार्टी के कोई जांबाज फिर आएंगे झूठ बोलने के लिए, क्योंकि उन्होंने तो राजनीति का एक नया अध्याय लिख दिया है कि झूठ बोलते रहो, आंखों में आंखें डाल के कहो कि मैं तुम्हारा बेटा हूं, मुझे हुक्म कीजिए, मैं सब कर दूंगा। और आज जो दिल्ली का हाल हो गया है, दिल्ली एक कूड़ा खाना बन के रह गई है। जो आप शीला जी की बात कर रहे थे, उस दौर में संवेदनशीलता के साथ दिल्ली का विकास किया गया, हर चीज़ को सोच समझ के किया गया। आज इस एनवायरनमेंट में हम बैठे।
नहीं, लेकिन हारून साहब, बड़े बूढ़े ये भी कह गए हैं कि अगर वर्तमान में इतिहास की बातें ज्यादा हो जाएं तो उसका मतलब है कि वर्तमान अंधकार में चल रहा है। आप लोग शीला दीक्षित जी से आगे नहीं बढ़ पा रहे और ये आपको चिंता होनी चाहिए इस बात की।
देखिए
केवल कांग्रेस आम आदमी पार्टी या बीजेपी की बुराई करके सरकार नहीं बना पाएगी।
देखिए, मैंने तो अभी आपसे कहा कि नए दौर, नए तरह की राजनीति की जो शुरुआत हुई है, वहाँ झूठ, ढकोसले, अभी आपने बात की भारतीय जनता पार्टी की, तो वो 370 की बात करते हैं, वो कॉमन सिविल कोड की बात करते हैं, 36 टुकड़ों की बात करते हैं। लेकिन जो गुजरात में हुआ, जिस तरीके से बिल्किस बानो जो 3 महीने की प्रेग्नेंट औरत थी, उस, उसके बच्चे को मारा गया पेट में और उसकी 3 साल की बेटी को दीवार पे पटक पटक के मार दिया। वो बिल्किस होती या बबीता होती या रीटा होती, लेकिन इंसानियत कहाँ खो गई है? आज हम धर्म के नाम पे इंसानियत को भूल रहे हैं। और मुझे बता दें कौन सा धर्म है जिसमें हा?
आप हारून साहब फिल्में देखते हैं? फिल्में देखते हैं आप?
नहीं, मैं बहुत कम देखता हूँ आजकल तो।
फ़िल्म एक फ़िल्म आई थी, एक फ़िल्म आई थी दीवार, अमिताभ बच्चन साहब की।
आजकल फ़िल्में देख,
उसमें अमिताभ बच्चन साहब कहते हैं कि मेरे पास गाड़ी है, बंगला है, ये है, वो है, और तुम्हारे पास क्या है? केजरीवाल जी उसी स्टाइल में कैंपेन कर रहे हैं, कह रहे हैं देखिए हमारे पास कट्टर ईमानदारी है, कट्टर देशभक्ति है, इंसानियत है, बहुत सारे फ्री में जनता के लिए मौके हैं। कांग्रेस के पास क्या है? आप अपनी चीज बताइए ना, जनता आपको वोट क्यों दे?
ऐसा है,
बीजेपी कह रही है हमारे पास नेता है, हमारे पास अभिनेता है, हमारे पास एजेंडा है।
देखिए देखिए
कांग्रेस क्या देने वाली है?
देखिए, वर्तमान भी माजी से बनता है, माजी में जो काम किए हैं उससे प्रेरणा लेके बनता है। कांग्रेस पार्टी को 10-20 साल पुरानी पार्टी नहीं है, एक सौ सैंतीस साल पुरानी पार्टी है।
और फिर भी विधानसभा में कितने हैं, लोकसभा में कितने हैं सर?
और देखिए, सवाल इस बात, चुनाव हम 15 साल लगातार,
और देखिए पब्लिक कह रही है जीरो है, कितने हैं?
हम कह रहे हैं, नहीं बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, 15 साल हमने दिल्ली के अंदर हुकूमत की और फिर एक नए तरह की राजनीति, भ्रष्टाचार से लड़ने वाले एक नया रूप लेके, झाड़ू लेके उतर गए। आज जिस तरह का भ्रष्टाचार दिल्ली में है, कट्टर ईमानदारी अपने आप को कहने वाले जेलों में पड़े हैं 5 महीने से और एक दो और जाने वाले हैं। जिस तरीके से दिल्ली को शराब की राजधानी बना दिया गया।
देखिए आप, आपने अगला सवाल दे दिया मुझे विधूड़ी जी के लिए। आज सर अरविंद केजरीवाल जी ने कहा कि जो ये एजेंसियां हमारे पास हैं, सीबीआई, ईडी, अगर ये हमको मिल जाती तो बीजेपी के आधे नेता को हम भी जेल में बैठा देते।
केजरीवाल जी ने प्रयास किया था पंजाब में, केजरीवाल जी ने प्रयास किया था पंजाब में यही हरकत करने का, उनको मुंह तोड़ जवाब मिल गया केजरीवाल साहब को। और जो इंडिपेंडेंट एजेंसी काम करती है ना, वो देश के सिस्टम को, संविधान को प्रॉपर वे में चलाने के लिए करती है। केजरीवाल साहब की नौटंकी क्या होती है? ग्यारहवीं पास बच्चे को कॉलेज में चिट्ठी लिखकर भेजेंगे वाइस चांसलर के पास, इसको कॉलेज में दाखिला कर दो। अब वाइस चांसलर कैसे कॉलेज में दाखिला कर देगा? उसके लिए बारहवीं पास करनी जरूरी है। केजरीवाल जो भी काम करेगा, अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो काम होंगे उनकी फाइल भेजेगा, साइन नहीं करेंगे। ये केजरीवाल साहब की फितरत है। दूसरी जो करप्शन की मैं बात करना कहना चाहता हूं, अगर ये ईमानदार लोग हैं, सीबीआई ने, ईडी ने गिरफ्तार कर लिया सत्येंद्र जी को, तो अदालतें है ना, कोर्ट है, अदालत है, अदालत अदालत ने अदा, वो आ जाएगा दो दिन बाद, चिंता क्यों कर रहे हो आप?
देखिए वो आज कह रहे हैं सीबीआई ने चार्जशीट में नाम नहीं रखा सिसोदिया जी का।
अदालत ने इतनी, इसलिए हमें इसलिए पता है, हमें इसलिए पता है, हमें इसलिए पता है, चार्जशीट पेश की जाती है किसी व्यक्ति के गिरफ्तारी होने के टाइम में, तब चार्जशीट पेश की जाती है जब सबूत आते हैं।
ये आपको कैसे पता? आपको कैसे पता?
अब ये जो लोग पढ़े लिखे तो अनपढ़ की नौटंकी, अनपढ़ लोग पढ़े लिखे की नौटंकी करने वाले लोग हैं ये। तो इसीलिए चार्जशीट जब केजी, जब मनीष सिसोदिया का नंबर आएगा, उनकी भी चार्जशीट पेश होगी, वो नंबर पर एक्यूज्ड है।
ठीक है
पर लेट मी कंप्लीट, मैं अभी उस पुरानी बात पे आ जाता हूं।
जी जी।
अभी भाई हारून जी ने कहा कि जो कूड़े के ढेर हैं गली मोहल्ले के अंदर, कूड़े के ढेर गली मोहल्ले के अंदर अगर कहीं हैं तो कांग्रेस के किसी नेता ने, केजरीवाल जी ने वो कूड़े के ढेर गली में क्यों नहीं दिखाए? कहां पर जाकर दिखाए? जो लैंडफिल साइट है, जहां विश्व, मैंने पहले कहा विश्व के महानगरों में लैंडफिल साइट होती है, और वो हमारी बनाई नहीं है, वो मास्टर प्लान हारून साहब लेकर।
नहीं, लेकिन कूड़ा, मच्छर, आवारा पशु, ये तो समस्या है ना सर, ये नहीं मानते आप?
I am sorry, I am sorry, I am sorry, मैं मा, मैं मानता हूं, मैं मानता हूं, सुन तो लो ना, मैं मानता हूं आपने मेरे से तीन, तीन अचीवमेंट बोली थी, मैंने तीन की जगह पांच, मैंने, मैंने पांच बताई।
नालियों की समस्या नहीं है? जी जी जी, थोड़ा संक्षिप्त में सर, क्योंकि समय की, जी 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 जी।
कूड़े की अगर बात करें, अगर कूड़ेदान पर कूड़ा दिखाओगे, कूड़ेदान पर जलेबी दिखेंगी क्या? वो तो किचन में दिखेंगी। अरे अगर कूड़ेदान, आपने कूड़ेदान की जो लाइन फिल साइट है वो जाकर केजरीवाल खड़ा होता है।
अब देखिए हमको यहां भी मच्छर, हमको यहां भी मच्छर काट रहा है।
नहीं नहीं, ये तो देखो आपने चैनल की टीआरपी बढ़ानी है, और मुझे पता होता, मैं भी जैसे आम आदमी पार्टी के पचास लोग आगे, मुझे नहीं पता था कि वहां सभ्य समाज के लोग बैठेंगे, तो मैं भी पचास आदमी लाके बैठा देते यहाँ पर, वो भी है, है करते रहते बैठे बैठे यहाँ पर जी।
अच्छा ठीक है, चलिए देखिए एक सवाल मैं आपसे सर घुमा के पूछता हूं। ठीक है, करप्शन की बात सर अच्छी बात है, आम आदमी पार्टी ने कट्टर ईमानदार कहा, आप लोगों ने करप्शन को लेकर एक्सपोज किया। बीते कुछ दिनों से बीजेपी रोज सुबह एक वीडियो बम जारी करती है। हमने देखा कि जी, आ, मसाज का वीडियो आया, बहुत सारे और वीडियो सामने आए, कैश वाला एक वीडियो आया कि अखिलेश पति त्रिपाठी कैसे कैश मांग रहे थे, उनके साले गिरफ्तार हुए। लेकिन जहन में एक सवाल आता है कि अगर पैसा लेने वाला गलत है, वो आरोपी है, उसका साला गलत है, वो एसीबी ले जा रही है, तो जो व्यक्ति पैसा दे रहा था क्या वो सही है? क्योंकि जो पैसा देने वाला व्यक्ति था उसको आपने भारतीय जनता पार्टी में शामिल करवा लिया।
I am sorry, I am sorry, I am sorry, Bharatiya Janata Party में कोई शामिल नहीं कराया।
गोपाल खारी, विजय गोयल जी ने शामिल करवाया sir.
पैसे देने वाला भी भ्रष्ट था, वो आम आदमी पार्टी का था, और पैसे लेने वाले भी भ्रष्ट था, वो भी आम आदमी पार्टी का था।
लेकिन जिस व्यक्ति ने आरोप लगाए गोपाल खारी, उसे विजय गोयल जी ने बीजेपी में शामिल करवा लिया है।
तो इसीलिए नहीं नहीं, कोई है पत्र, कोई चिट्ठी है, कोई चिट्ठी, आप खबर, अरे चैनल पे चलने से क्या होगा?
बुधवार की खबर है, बुधवार की खबर है, चैनल चढ़ाई सर।
चैनल पे तो क्या जाता है?
अरे विजय गोयल जी ने शामिल करवाया। विजय गोयल कौन है?
नहीं नहीं, अगर कोई व्यक्ति कहीं बेचारा ठगा जाए और उसको लग रहा है मेरी ठगाई में ये लोग मेरी, भगवान कृष्ण जी का काम क्या था? भगवान कृष्ण जी का काम था पांडवों को पांच गांव नहीं देंगे, उनके साथ अत्याचार हो रहा था तो भगवान कृष्ण उनके साथ खड़े हुए थे। अगर भाजपा के लोग ऐसे व्यक्ति को जिस बेचारे चाय पकौड़े बेचने वाले के पैसे ठग लिए नब्बे लाख रुपए, अगर उसके साथ भाजपा खड़ी नहीं होगी तो समाज हमसे पूछेगा अपोजिशन क्या कर रहा है, अपोजिशन क्या कर रहा है? हमारा काम है ये।